नमस्कार दोस्तों, EDUCATION NIKETAN के नए वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम वंदना तिवारी है और आज हम 63rd bpsc के जीएस पेपर 1 के सेक्शन 2 के पोर्शन का सॉल्यूशन करने वाले हैं, जिसके अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय संबंध और भारत के पॉलिटिकल जो करंट इश्यूज हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं। इस सेक्शन में टोटल 5 क्वेश्चंस आए हैं, जिसके अंदर से 2 एनालिटिकल हैं और 3 क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं। अब हम लोग अगर एक एक करके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करें तो सबसे पहले जो क्वेश्चन मैं सॉल्व कर रही हूँ वो इस पूरे पेपर का सबसे लेंदी क्वेश्चन, क्वेश्चन है, क्योंकि इसके अंदर एनालिसिस भी मांगा है, फैक्ट भी मांगा है और बहुत डिटेल में आपसे सारे आंसर्स पूछे गए हैं। तो एक एक करके अब हम लोग इसके जो पॉइंट्स हैं उनको निपटाते हुए चलते हैं। सबसे पहला उन्होंने इसमें पूछा है कि रोहिंग्या शरणार्थी जो समस्या है उसका मूल्यांकन कीजिए या उसके बारे में बताइए। दूसरा, उसके उत्पत्ति और समाधान के अंदर भारत, चीन, म्यांमार और बांग्लादेश की क्या भूमिका हो सकती है। और अंतिम सेक्शन इसका है कि रोहिंग्या मान लोग जो हैं उनके मानवाधिकार का हनन हो रहा है, उसको स्पष्ट कीजिए। इसका अगर आप इसको सेग्रीगेट करें तो इसके इस क्वेश्चन के टोटल 3 भाग हैं। पहला, आपको रोहिंग्या शरणार्थियों उसके बारे में इंफॉर्मेशन देनी है। दूसरा, भारत, चीन, म्यांमार और बांग्लादेश इनकी भूमिका को अलग-अलग डील करना है। और तीसरा, उनके मानवाधिकार हनन की व्याख्या करनी है। अब जिस तरीके से क्वेश्चन पूछा है हम बिल्कुल उसी तरीके से इसको डिटेल करते हुए चलते हैं। सबसे पहले आप इसमें ये बताइए कि रोहिंग्या शरणार्थी कौन है, तो इनकी एक व्याख्या दीजिए आप कि म्यांमार के अराकान क्षेत्र में राखिन भाग के मुस्लिम मतानुयायी हैं। ठीक है, ये वहाँ के नागरिक थे, परंतु 1978 के बाद लगातार इनके साथ में नस्लीय हिंसा कर की जा रही थी। इसका रीज़न ये है कि म्यांमार के अंदर जब से आर्मी शासन आया उसके बाद से वो लगातार दूसरे जो मतानुयायी हैं या विरोधी हैं उनका सफाया करते आ रहे हैं। तो 1982 के अंदर म्यांमार ने एक अधिनियम पास किया जिसका नाम था म्यांमार नागरिकता अधिनियम, और इस अधिनियम के द्वारा रोहिंग्यास की नागरिकता को समाप्त कर दिया गया। अगर कोई व्यक्ति आप किसी भी राष्ट्र का नागरिक नहीं है, अगर उसका राष्ट्र उसकी नागरिकता समाप्त कर देता है तो वो किसी राष्ट्र का नागरिक नहीं रहता। ऐसी स्थिति में वो अपने ही देश में भी शरणार्थी हो जाता है और वो किसी और देश से अगर शरण मांगता है तो वो उनके लिए भी शरणार्थी हो जाता है। तो रोहिंग्या शरणार्थी कौन है? म्यांमार के अराकान क्षेत्र में रहने वाले ये, अ, व्यक्ति हैं और इनके साथ में म्यांमार में नृजातीय और नस्लीय हिंसा हो रही है, इसलिए ये शरणार्थी की स्थिति में आ गए हैं। पहला आपने इसके बारे में बता दीजिए कि रोहिंग्या शरणार्थी क्या हैं। अब हम लोग एक एक राष्ट्र की भूमिका को लेके चलते हैं। ये सबसे लेंथी क्वेश्चन है इस पूरे क्वेश्चन पेपर का, इसीलिए सबसे पहले हम इसको निपटा रहे हैं। जैसा मैंने आपको बताया, आप इसके बारे में बताइए कि म्यांमार जो है इसकी उत्पत्ति में उसकी क्या भूमिका रही कि जड़ तो यही है, समस्या यहीं से उत्पन्न हुई है, उन्होंने नागरिकता उनकी समाप्त कर दी और जब नागरिकता समाप्त हो जाती है तो उनको मताधिकार नहीं मिलता। और अगर कोई आपके देश का नागरिक ही नहीं मान रहे हो आप उसको, तो आप उसको शिक्षा क्यों दोगे? आप अवसंरचना का विकास, बिजली, पानी क्यों उसके क्षेत्र में करोगे? तो एक तरीके से उनका आइडेंटिटी क्राइसिस उत्पन्न हो गया। उन लोगों के पास में कोई सरकारी सुविधाएँ नहीं, उनको नौकरियाँ नहीं मिल रही थी क्योंकि वो वहाँ के नागरिक नहीं हैं, उनके यहाँ बिजली पानी की सुविधाएँ नहीं दी जा रही थी। साथ ही साथ में जो म्यांमार की सेना है उसने वहाँ पर सैन्य आक्रमण किए। उनका कहना है कि ये जो रोहिंग्याज हैं ये आतंकवादी गतिविधियों में संलग्न हैं, उन्होंने वहाँ पर आत, उनके ऊपर सैन्य आक्रमण किए और एक बहुत बड़ी तादाद में 1978 से लगातार रोहिंग्या जो हैं उनका नस्लीय सफाया किया जा रहा है। इसके समाधान के लिए म्यांमार क्या कर सकता है कि म्यांमार मानवाधिकार बेसिस पे जो लोग आतंकवादी गतिविधियाँ चला रहे हैं उनका सफाया कर दे, परंतु जो सामान्य शांतिप्रिय नागरिक हैं उनको नागरिकता प्रदान करे, हिंसा पर नियंत्रण करे उस क्षेत्र के अंदर, उनको सुविधाएँ दे और जो रोहिंग्यास का नेतृत्व है वो और जो उस क्षेत्र के रहने वाले बौद्ध मतानुयायी राखिन हैं उनके बीच में एक शांतिपूर्ण वार्ता के द्वारा हल निकालने का प्रयास करें। दूसरा जो है, अब भारत जो है उसका इसकी उत्पत्ति में क्या योगदान है? एक्चुअली भारत की का इसकी उत्पत्ति में कोई योगदान नहीं है। भारत एक्चुअली में इस समस्या के समाधान में कोई कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा है, हमको उसको डील करना है। इसका कारण क्या है? पहली बात तो ये कि ये जो नागरिक हैं, जो रोहिंग्यास हैं, ये नागरिकता विहीन हैं। इसका मतलब कि किसी भी सरकार के पास में इनका कोई डेटा या इन्फॉर्मेशन नहीं है। कल को ये हो सकता है कि कोई भी पाकिस्तानी आतंकवादी जो है वो अपने आप को रोहिंग्या शरणार्थी बना के भारत के अंदर आ जाए, और क्योंकि किसी के पास उसका डेटा नहीं है तो आप ये प्रूव नहीं कर सकते हो कि वो रोहिंग्या है या पाकिस्तानी है। तो हो सकता है कि वो भारत के अंदर रोहिंग्या शरणार्थी बन के आ जाए और भारत में आतंकवादी गतिविधियों को आ, का संचालन करने लग जाए। दूसरा ये कि भारत ने राखिन क्षेत्र के अंदर जो अराकान क्षेत्र है उसमें बहुत ज़्यादा निवेश किया हुआ है। जैसे हमारा Kaladan project, multi modal project जो है वो उसी क्षेत्र के अंदर बन रहा है। तो अगर इस क्षेत्र में किसी भी संघर्ष के पैदा होने से भारत की निवेश को खतरा होता है तो भारत ये चाहेगा कि इस समस्या का जल्दी से जल्दी समाधान हो। दूसरा कि भारत खुद आतंकवाद की गतिविधियों से जूझ रहा है, आतंकवाद की समस्या से जूझ रहा है, तो अगर कोई दूसरा राष्ट्र आतंकवाद जैसी समस्या से जूझ रहा है तो भारत उसके प्रति एक उदार जो विचार है वो रखता है। साथ ही साथ में पहले से नॉर्थ ईस्ट जो है वो अवैध बांग्लादेशी प्रवासी जो हैं उनकी समस्या से जूझ रहा है। ऐसी स्थिति में अगर आप एक नए शरणार्थी वर्ग को लेकर के आते हैं अपने देश के अंदर तो उस क्षेत्र की जो डेमोग्राफी है वो चेंज होने की सिचुएशन है। दूसरा कि एक जगह पे तो स्थानीय लोगों का संघर्ष चल ही रहा है, एक नया संघर्ष आप पैदा कर देंगे उधर से। तो भारत जो है इन सारे रीजन और साथ में भारत ये मानता है कि जो रोहिंग्या मुक्ति सेना है वो पाकिस्तान के लश्कर तैयबा के साथ मिलकर के काम कर रही है। ये भारत की खुफिया जो रॉ है उसने रिपोर्ट दी है। तो इन सब रीज़न से भारत जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहा है रोहिंग्या शरणार्थी की समस्याओं को निपटाने में। पर अगर भारत कोशिश करे तो उसके क्या समाधान कर सकते हैं हम लोग कि वैसे भी हम लोगों ने लगभग चालीस हज़ार शरणार्थियों को शरण दी हुई है। हम म्यांमार के साथ में मिल करके रोहिंग्या मुक्ति सेना जो है, जो रोहिंग्या लोगों का आतंकी संगठन है या उनकी तरफ से सशस्त्र विद्रोह कर रहा है, उसका सफाया कर दें और बाकी नागरिकों के पुनर्वास के लिए हम लोग हेल्प करें। हम उनके लिए धन दे सकते हैं कि उनको पैसा दिया जाए जिससे कि उनका पुनर्वास किया जा सके। साथ ही यूएन के साथ में मिलकर के हम लोग मानवीय सहायता दे सकते हैं कि किस तरीके से उन लोगों को शिक्षा प्रदान की जाए, उनके क्षेत्रों में बिजली देने के लिए हम यूएन के ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अलग-अलग एनजीओज हैं उनके साथ काम कर सकते हैं। अगला ये है कि इन्होंने पूछा है कि बांग्लादेश का इसकी उत्पत्ति में क्या योगदान है और बांग्लादेश क्या समाधान कर सकता है। तो बांग्लादेश जो है वो सबसे ज़्यादा इस समस्या से जूझ रहा है। लगभग सात लाख जो रोहिंग्या शरणार्थी हैं वो वर्ष 2017 तक बांग्लादेश में रह रहे हैं। बांग्लादेश के साथ समस्या ये है कि बांग्लादेश खुद पहले से डगमगाती हुई अर्थव्यवस्था है। अगर बांग्लादेश बहुत अच्छी अर्थव्यवस्था होती, वहाँ सारी सुविधाएँ होती, तो बांग्लादेशी प्रवासी इतनी बड़ी संख्या में भारत नहीं आ रहे होते। बांग्लादेश में खुद आर्थिक अवसरों का बहुत ज़्यादा कमी है, तो अगर सात लाख शरणार्थी अभी आए हैं और भविष्य में आ सकते हैं, तो इन इतनी बड़ी संख्या जो है उनकी अर्थव्यवस्था के ऊपर बोझ डाल सकती है। तो बांग्लादेश थोड़ी अनिच्छा इसके ऊपर जाहिर कर रहा है। दूसरा कि बांग्लादेश का जो स्थानीय आतंकवादी समूह है जमातुल मुजाहिदीन, इसके साथ में जो रोहिंग्या वर्ग है उसके आतंकवादी समूह जो उसका गुट है उसके इनके साथ में मिल करके अशांति क्रिएट करने के बहुत सारे उन लोगों को सबूत मिले हैं या ऐसी उनको रिपोर्ट मिली है। तो बांग्लादेश इस वजह इस वजह से भी थोड़ा आनाकानी कर रहा है और आंतरिक अशांति बांग्लादेश में चलती ही रहती है। आप जानते हैं कि बांग्लादेश खुद एथनिक क्लैशेस से कितना ज़्यादा जूझता रहता है। इसके समाधान में बांग्लादेश ने एक ऑप्शन दिया था कि बंगाल की खाड़ी में थेनगर चार द्वीप जो है उसका उस उस पर उनका पुनर्वास कर दिया जाए। ये उनकी तरफ से एक इनिशिएटिव माना जा सकता है, परंतु अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी आलोचना हुई थी क्योंकि वो द्वीप बार-बार जो है आंधी तूफान आने पर डूब जाता है। दूसरा ये कि वो खुद आ, कुछ जो नागरिक हैं रोहिंग्यास उनको नागरिकता प्रदान कर दे, संयुक्त राष्ट्र संघ के साथ में मिलकर शांतिपूर्ण पुनर्वास का प्रयास करे। इसका लास्ट जो कंट्री जिसके बारे में पूछा है वो है चाइना। चाइना जो है रोहिंग्या शरणार्थियों के लिए किसी भी प्रकार का उदार विचारधारा नहीं रखता है। चाइना खुद अगर देखें तो अपने क्षेत्र के अंदर नस्लीय जनसंहार करता रहता है और जो जिन क्षेत्रों में उसके विरुद्ध विद्रोह होते हैं उन क्षेत्रों में बर्बरता से उसका दमन करता है। चाहे आप शिनजियांग प्रांत के अंदर इस्लामिक आतंकवाद के नाम पर एक समूह का दमन देख लीजिए, या आप तिब्बत के अंदर जो तिब्बती बौद्ध भिक्षु हैं या तिब्बती बौद्ध मतानुयायी हैं उनका दमन करता है। तो चाइना अगर ऐसे में रोहिंग्यास को सपोर्ट करता है तो उसके यहाँ भी तो विरोध हो सकता है कि आप खुद भी वही कर रहे हैं कि अपने क्षेत्रों के अंदर दमन कर रहे हैं। तो चाइना ऐसा कोई कदम नहीं उठाना चाहता जिससे उसके यहाँ कोई अशांति पैदा हो। तो चाइना की तरफ से म्यांमार की जो सेना है उसको क्लियर कट समर्थन है कि आप बिल्कुल जितना कठोर कार्रवाई कर सकते हैं आप इनके विरोध में कीजिए। साथ ही अराकान में जैसे सितवे पोर्ट है या वहाँ पर जो आ, सागवान के वृक्ष उग, उगे हुए हैं टीक के, उनमें चीन का बहुत ज़्यादा निवेश है अर्थव्यवस्था के अंदर उनका। तो ऐसी स्थिति में अगर वहाँ कोई भी इम्बैलेंस होता है तो चाइना अपने आर्थिक हितों को सबसे ऊपर रखता है। तो ऐसी स्थिति में चाइना के लिए ज़रूरी है कि वहाँ शांति रहे और चाइना ने इसका समाधान ये बनाया, बताया है kill them and burn them. मतलब उसका ये मानना है कि सारे रोहिंग्यास का सफाया कर दीजिए। और इन जनरल भी अगर देखा जाए तो जब से म्यांमार के अंदर सैन्य सत्ता या सैन्य शासन स्थापित हुआ था तब तक जो है चाइना उस सैन्य सत्ता का घोर समर्थक रहा है। तो उसकी तरफ से या सेना की तरफ से कोई भी निर्णय लेता है तो चाइना उसको अंधा सपोर्ट करेगा, क्योंकि चाइना उन क्षेत्रों से अपने स्थानीय संबंध अच्छे से बनाए रखना चाहता है। आज भी म्यांमार के अंदर लोकतांत्रिक व्यवस्था ज़रूर दिखती है, बट वास्तविक कंट्रोल वहाँ भी पाकिस्तान के तरीके से आर्मी के हाथ में है। इस क्वेश्चन का लास्ट हिस्सा जो है वो ये है कि रोहिंग्याओं के नागरिक अधिकारों के हनन के बारे में बताइए। तो नागरिक अधिकारों का हनन, जैसा मैंने आपको बताया कि उनकी नागरिकता समाप्त की कर दी गई है, उनको कोई सुविधाएँ नहीं दी जा रही हैं, नृजातीय हिंसा हो रही है। और इसके कुछ एग्जाम्पल्स एक डॉक्यूमेंट्री आई थी जिसके अंदर ये बताया गया था कि बहुत सारे रोहिंग्या जो हैं उनसे उनसे पैसा ले लिया जाता है बहुत ज़्यादा, और उनको नाव में बिठा करके ये वादा किया जाता है कि आपको इंडोनेशिया, मलेशिया जो आसपास के देश हैं उनमें अच्छा जीवन दिया जाएगा या वहाँ आपका पुनर्वास कर दिया जाएगा। बट वास्तविक अर्थों में उनको बीच समुद्र में ले जा करके सबका सामूहिक नरसंहार कर दिया जाता है और लाशों को समुद्र में फेंक दिया जाता है। और ये बहुत भीषण मानवाधिकार हनन है, बहुत ही जिसको कह सकते हैं कि एक धब्बा है मानवाधिकारों से जुड़े हुए समाजों के लिए, क्योंकि ऐसी स्थिति में कि लोग अपने सर्वाइवल के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं और दूसरे राष्ट्र अगर वो अपना पूरा संपत्ति जितना उन्होंने अर्न किया है वो अगर किसी को दे के इस उम्मीद से जा रहे हैं कि वो उनको इंडोनेशिया में रहने को मिलेगा और रास्ते में उनके बच्चे परिवार सबको मौत के घाट उतार दिया जाए, तो ये एक तरीके से पूरे मानवाधिकार और पूरे मानव समुदाय के ऊपर क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। और जो एक बच्चे हैं रोहिंग्यास के, क्योंकि हो सकता है कि आतंकवादी समूह गलत हो, लोग गलत हों, परंतु जो बच्चे हैं वो नई पीढ़ी है, उनका कोई गलती नहीं है, उनको हम अंधकार में धकेल रहे हैं, उनका कोई भविष्य नहीं है। तो आपको एंडिंग जब करनी है तो चाहे उन्होंने सिर्फ मानवाधिकार हनन की व्याख्या पूछी है, आपको एक पॉजिटिव नोट से इस पर एंड करना है कि अगर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय चाहे तो वो साथ में मिलकर इसका समाधान निकाल सकता है।
जैसे कि तमिल शरणार्थियों की या तमिल प्रवासियों की समस्याओं का समाधान निकाला गया। तो इस तरीके से हम जैसे फ़िलिस्तीन के समाधान के लिए प्रयास किया जा रहा है, तो इस तरीके से एक पॉजिटिव नोट पे इस आंसर को ख़त्म करिएगा, क्योंकि ये सच में मानवीय त्रासदी है एक बहुत बड़ी। चलिए अगला क्वेश्चन जो है वो ये है कि राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर विवाद क्या है, उसके पीछे के अंतर्राष्ट्रीय मंशाएं क्या और राजनीतिक मंशाएं क्या हैं और उसके अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव क्या क्या आप मानते हैं। ठीक है, तो एक एक करके हम लोग डील करते हैं। राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर जो वर्तमान में बन रहा है वो वास्तव में असम असम के जो नागरिक हैं उनको सूचीबद्ध करने का एक तरीका है। 1985 में राजीव गांधी सरकार ने असम समझौता किया था, जिसमें ये निर्धारित किया गया था कि 1971 में जो बांग्लादेश और पाकिस्तान वाली वॉर हुई, भारत पाकिस्तान वॉर हुई थी, जिसमें बांग्लादेश में विद्रोह से शुरू हुई थी जो, उससे पहले जितने भी नागरिक भारत में आ गए हैं बांग्लादेश के या उससे पहले रह भी रहे हैं, उन सबको असम का स्थायी नागरिक मान लिया जाएगा। बट 24 मार्च 1971 के बाद जितने भी बाद में आए हैं उन सबको भारत के नागरिकता नहीं मिलेगी। और यही जो है इस असम नागरिकता रजिस्टर का मूल केंद्र बिंदु है। इसके पीछे विवाद क्या है, इस या राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर को विवाद की कैटेगरी में क्यों रखा जा रहा है? सबसे पहला तो ये कि ये एन एन सी आर जो है, नेशनल सिटीजनशिप रजिस्टर जो है, ये वास्तव में बांग्लादेशी जो प्रवासी आ रहे हैं या अवैध प्रवासी जो आ रहे हैं उनसे डील करने के लिए शुरू किया गया है, स्थानीय लोगों की तरफ से बहुत ज़्यादा हो हल्ला होने के बाद में। दूसरा ये कि असम लोग, असम के जो स्थानीय लोग हैं वो बहुत लंबे समय से अवैध प्रवासियों के आने का विरोध करते आ रहे हैं। उनका ये कहना है कि यह उनके आर्थिक जो सीमित संसाधन है, नॉर्थ ईस्ट बहुत ज़्यादा डेवलप्ड नहीं है, उनके सीमित संसाधनों पर बहुत ज़्यादा दबाव डालता है। साथ ही साथ में उस क्षेत्र की डेमोक्रेस डेमोग्राफी जो है उसको पूरी तरीके से बदल रहा है। स्थानीय जो जातियाँ, जनजातियाँ, नृजातियाँ हैं वो कम होती जा रही हैं और अवैध प्रवासी जो हैं उनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। तो उनका ये कहना है कि उनके आर्थिक संसाधनों पर दबाव पड़ रहा है, साथ ही साथ में वहाँ उस उन क्षेत्रों की डेमोग्राफी चेंज हो रही है, संघर्ष पैदा हो रहे हैं। दूसरा ये कि ये अवैध प्रवासी वास्तव में समस्याओं से जूझ करके आने वाले प्रवासी हैं या बांग्लादेश में के माध्यम से आने वाले एक आतंकवादी हैं, इसको आप डिटरमाइन नहीं कर सकते हो। दूसरा कि इस क्षेत्रों से भारत में बहुत बड़ी तादाद में तस्करी होती है, जैसे भारत से गाय जो हैं वो रातों रात असम से बांग्लादेश में भेज दी जाती हैं, नकली मुद्रा आती है, नशीली पदार्थ जो हैं वो आते हैं इस क्षेत्र से बहुत ज़्यादा। तो ये सारा क्षेत्र ऑलरेडी बहुत इनस्टेबल है और बहुत ज़्यादा सुरक्षा संबंधी समस्याओं से जूझ रहा है।
और इसमें दूसरा विवाद क्या है कि एनसीआर जब बनाया जा रहा है तो वो लोगों को ये लग रहा है कि इसके पीछे बांग्लादेशी प्रवासियों को बाहर निकालने का है, तो लोग इसमें मानवाधिकार का मुद्दा उठा रहे हैं, लगातार हिंसाएँ हो रही हैं, हत्याएँ हो रही हैं, उसका मुद्दा उठा रहे हैं। और इसके बाद जो है ये पहला सेक्शन हो गया क्वेश्चन का। सेकंड सेक्शन जो है वो ये पूछ रहे हैं कि इसके पीछे की राजनीतिक मंशाएँ क्या हैं। तो सबसे पहला तो ये कि आपको इस मामले में भारत सरकार का साथ देना है, या कोई भी ऐसा क्वेश्चन आता है जिसमें गवर्नमेंट ने कोई फर्म डिसीजन लिया है तो आप कोशिश कीजिए कि जब तक वो निर्णय बहुत ही ज़्यादा खराब ना हो तब तक आप गवर्नमेंट के साथ ही खड़े रहें, क्योंकि आपको भविष्य में सरकार के साथ काम करना है और सरकार का निर्णय ही आपका निर्णय होना चाहिए। मतलब ये कि आपका व्यू जो है सरकार के व्यू से मैच करना चाहिए, और जब मुद्दा भारत की सुरक्षा से संबंधित है तो आपका व्यू जो है वो गवर्नमेंट से मैच करना चाहिए बहुत ज़्यादा। तो अगर इसके पीछे की राजनीतिक मंशाएँ देख पूछी जा रही हैं तो बहुत शॉर्ट में इसका विरोध कीजिएगा या कुछ नेगेटिव लिखिएगा और पॉजिटिव इसके बारे में ज़्यादा लिखना है आपको, ठीक है। तो सबसे पहला तो ये कि भारत इसके पीछे की रा, जो राजनीतिक मंशा है वो ये है कि भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा को सुनिश्चित किया जाए। दूसरा कि क्षेत्रीय जो डेमोग्राफिक असंतुलन हो रहा है उसको दूर किया जाए, साथ ही स्थानीय लोगों की जो समस्याएँ हैं उनसे निप, उनसे निपटा जाए, क्योंकि असम बहुत ज़्यादा इनस्टेबल रहता है लगातार वायलेंस की वजह से। इसके विपक्ष में जो तर्क देने हैं आपको कि क्या राजनीतिक नेगेटिव मंशाएँ हो सकती हैं, ये आपको अपनी तरफ से नहीं लिखना है, आपको ये लिखना है परंतु विपक्षी दलों का ये आरोप है, आपको अपना व्यू नहीं लिखना है क्योंकि आप न्यूट्रल हैं इस बारे में, आप सरकार के साथ हैं, पर आपको एक और पॉइंट ऑफ व्यू रखना है तो आप उसमें लिखेंगे परंतु विपक्षी दलों का मानना है कि यह सरकार की नीति जो है वो धार्मिक आधार पर लामबंदी करने का प्रयास है। आपको बिल्कुल भी हिंदू मुस्लिम इस टाइप के वर्ड या किसी भी समुदाय को बीच में नहीं लेकर के आना है, और कोशिश कीजिएगा किसी भी पॉल साइंस के में डायरेक्टली किसी समुदाय के नाम को मेंशन ना करें, किसी के भी, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो। तो आपको ये लिखना है कि धार्मिक लामबंदी करने का प्रयास है, ये गवर्नमेंट की वोट गत वोट आधारित राजनीति है क्योंकि लगा चुनाव आने वाले हैं, लोकसभा चुनाव, तो आपको ये सारा उसके अंदर देना था कि विपक्ष ऐसा कह रहा है, ठीक है। अब इसका अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव जो है हम लोग शॉर्ट में निपटाते हैं। इसका अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव क्या हो सकता है? सबसे पहला तो ये कि भारत और बांग्लादेश, अगर भारत बहुत बड़ी तादाद में बांग्लादेशी शरणार्थियों को या अवैध प्रवासियों को वापस लौटाता है तो भारत बांग्लादेश के संबंध जो पहले से ही मतलब उतार चढ़ाव से बहुत ज़्यादा गुजरते रहते हैं, उनमें तनाव पैदा हो सकता है। इसका कारण ये है कि बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था पहले से बहुत जूझ रही है। आप ये कैसे इंश्योर करेंगे कि बांग्लादेश एक्सेप्ट करेगा कि ये उसी के नागरिक हैं? बहुत लंबे समय से 71 के बाद अगर कोई रह रहा है तो उसको 40 साल हो गए लगभग रहते रहते, तो आप उसको कैसे जस्टिफाई करोगे कि ये आप ही के नागरिक हैं? तो वो तो उनको वापस लेने के लिए तैयार नहीं होगा, पहले से उसकी आर्थिक स्थिति खराब है। दूसरा ये कि इस क्षेत्र में क्षेत्रीय संघर्ष की जो संभावनाएँ हैं वो बढ़ सकती हैं, जैसे कि भारत बांग्लादेश के बीच में छुटपुट सैन्य संघर्ष होने की संभावना है ऐसी कंडीशन के साथ में। साथ ही जो स्थानीय अव्यवस्था है वो पैदा हो सकती है, नृजातीय संघर्ष पैदा हो सकते हैं और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है एक भारत के लिए नेगेटिव इमेज पैदा कर सकता है कि भारत देखिए मानवाधिकारों का हनन कर रहा है, चालीस साल से कुछ लोग इनके देश में रह रहे हैं तो सेवेंटी वन का बेस बना करके वो उनको बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है। दूसरा कि विदेशों में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ इस तरीके के अवैध प्रवासी अपनी जान बचाने के लिए, प्राकृतिक आपदाओं से बचने के लिए या अपने क्षेत्र में आतंकवादी गतिविधियाँ जैसे आई आईसिस की गतिविधि हो रही है, तो उस तरीके के बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अवैध प्रवासी के तौर पर या अवैध शरणार्थी के तौर पर जो है दूसरे देशों में शरण लिए हुए हैं। तो अगर भारत ऐसा कोई नेगेटिव डिसीजन ले रहा है तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनकी स्थिति भी खटाई में पड़ सकती है, क्योंकि भारत आज के समय में उभरती हुई महाशक्ति है। तो भारत अगर कोई भी ऐसा नेगेटिव डिसीजन ले रहा है तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो जो दूसरे प्रवा अवैध प्रवासी जो जेन्युइन रीजन से दूसरे राष्ट्रों के अंदर आतंकवाद से या पर्यावरणीय समस्याओं के कारण प्रवासी हो गए हैं अवैध तौर पर, उन लोगों की स्थिति को ये खतरे में डाल सकता है। तो आपको ये सारे पॉइंट्स इसके अंदर लिखने हैं, बट आप इसका एंडिंग चाहे नहीं भी पूछा है तो आप अपनी तरफ से इसके अंदर ज़रूर लिखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इन प्रयास प्रभावों को देखने के बाद भी भारत के लिए यह आवश्यक है कि वो अपने राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखें तथा मानवाधिकार के मुद्दों को साथ में लेकर के चलने का प्रयास करें। आपको बस ये इस, इसके साथ में इसको एंड करना है। थर्ड क्वेश्चन जो है वो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद से संबंधित है। इसमें उन्होंने पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद क्या है, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय और यूनाइटेड नेशन जो है इसके क्षेत्र में क्या योगदान दे रहा है और आप और ये कैसे उसको समाप्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको आतंकवाद बताना है कि क्या होता है, फिर आपको बताना है अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद क्या होता है और अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के कौन-कौन से प्रकार हैं जो आज के समय में देखने के लिए मिल रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं आतंकवाद से। तो आतंकवाद क्या है, ये पॉलिटिकल साइंस की डेफिनेशन है। तो राजनीतिक उद्देश्यों के लिए हिंसा का संगठित प्रयास आतंकवाद है। और यूनाइटेड नेशन के महासचिव ने एक डेफिनेशन और दी है जो मैंने इसमें लिखा हुआ है, आप उसको देख लीजिएगा। दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद क्या है कि ऐसी आतंकवादी गतिविधियां जिनका प्रभाव किसी एक राष्ट्र की बजाय कई राष्ट्रों पर या वैश्विक रूप से बहुत ज़्यादा प्रभावी होता है। इसका एग्जाम्पल जैसे आईसिस की गतिविधि है, आई I S I S जिसको बोलते हैं, उसको अगर हम लोग देखें तो वो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ इराक में है, आईसिस इराक में भी है, सीरिया में भी है, उससे जुड़े हुए आस, आसपास के देशों के अंदर भी उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव है। बोको हराम को आप देख लीजिए या फिर लश्कर तैयबा को देख लीजिए, वो है पाकिस्तानी संगठन बट वो भारत में भी उसका प्रभाव है, पाकिस्तान में खुद वो आतंकवादी गतिविधियां करता है। अलकायदा तो विश्व का सबसे बड़ा आतंकवादी संगठन है, उसने यूएस में आतंकवाद किया, अभी यूरोप के अंदर, कभी फ्रांस में कोई आप रेलवे ट्रैक उड़ा रहे हैं, तो इस तरीके की चीज़ें जो हैं ये अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद की कैटेगरी में आती हैं जिनका प्रभाव वैश्विक होता है। अब आतंक, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को हम कई भागों में विभाजित कर सकते हैं। ये मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि जो क्वेश्चन है उसके तीन भाग हैं। अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद क्या है, आप उसको उसको डील कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय समुदाय क्या प्रयास कर रहा है, प्लस यूनाइटेड नेशन क्या कर रहा है। तो अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद का वर्गीकरण कैसे किया जा सकता है कि धार्मिक आधार पर कौन-कौन सी जगह हैं जहां आपको, कौन-कौन से एग्जाम्पल्स हैं जहां दिखता है, तो अलकायदा है, आईसिस है, ये सारे जिहाद का नारा देते हैं। दूसरा आप ये देखिए मानवाधिकार अपवंचन की वजह से जो है आतंकवाद शुरू हुआ हो कहीं पर, तो आप फिलिस्तीन का उसका एग्जाम्पल दे सकते हैं। नागरिकता विहीन जो हैं, या ये मानवाधिकार में भी आप लिख सकते हैं कि नागरिकता विहीन जो लोग हैं वो अपने अधिकारों के लिए जब उठ खड़े होते हैं तो वहाँ आतंकवादी गतिविधियाँ देखने को मिलती हैं। राज्य के विरुद्ध जो विद्रोह होता है, जैसे आ, माली में तुरेग जो हैं वो, तो वो सिर्फ माली में नहीं है, माली के आसपास के राष्ट्रों में भी, नाइजीरिया वगैरह में भी इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव है। साथ ही साथ में चेचन्या जो हैं वो, अगर आप क्रीमिया वाला क्षेत्र देखें वहाँ भी उनका प्रभाव है, पूर्वी यूरोप में, रूस में भी उसका प्रभाव है। भारत के अंदर अगर आप देखें तो नॉर्थ ईस्ट वाले क्षेत्र में इंसर्जेंसी जो है वो म्यांमार से लेकर के पूरे बांग्लादेश, भारत, पूरे इस क्षेत्र के अंदर फैली हुई है। तो अंतर्राष्ट्रीय, और कश्मीर का मुद्दा देखिए कि कश्मीर में अलगाववाद की जब बात होती है तो कश्मीर के स्थानीय लोगों का विरोध नहीं है, वो उसके अंदर स्थानीय के साथ साथ पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा उसके अंदर सपोर्ट है। भारत में नॉर्थ ईस्ट के अंदर चाइना इसके अंदर इन्वॉल्व है। तो ये सारा अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद है। साइबर आतंकवाद जो है वो आज के टाइम में साइबर टेररिज्म जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप ले चुका है। तो ये सारे आपको एग्जाम्पल तीन चार तीन चार लाइन में भी आप अगर इसको डील करेंगे तो लगभग ढाई से तीन पेज आप इसी में कवर कर सकते हैं। उसके बाद है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय क्या प्रयास कर रहा है। इसमें आप चाहें तो किसी देश के आपको स्पेसिफिक पॉलिसी पता हो जिसमें भारत भी इंक्लूडेड है, आप उसको भी डाल सकते हैं। साथ ही साथ में ऑर्गेनाइजेशंस अलग अलग क्या क्या काम कर रहे हैं, जैसे कि यूएस ने 9/11 के बाद में war on terrorism, war on terror start किया था, जिसमें उसने इराक में, अफगानिस्तान में अटैक किया, अलकायदा का खात्मे का प्रयास किया। साथ ही सार्क कंट्रीज़ जो हैं उन्होंने 2006 में आतंकवाद के दमन के लिए क्षेत्रीय रणनीति बनाई कि सार्क कंट्रीज़ में से बिम्स्टेक का जो अभी काठमांडू सम्मेलन घोषणा पत्र है उसमें वो लोग आतंकवाद से लड़ने के लिए साझी रणनीति बनाने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही साथ में मिडिल ईस्ट जो है, मध्य पूर्व एशिया जो है, जिसमें अभी बहुत ज़्यादा आईसिस को देख लीजिए या अलकायदा को देख लीजिए, इनका बहुत ज़्यादा उस क्षेत्र के अंदर आतंकी प्रभाव है। उसमें फ्रांस, यूएस, रूस, इन सब राष्ट्रों ने जो है हस्तक्षेप किया, उस क्षेत्र से आईसिस के खात्मे का प्रयास किया। दूसरा, शंघाई संगठन जो है उसने क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना, रीजनल एंटी टेररिज्म स्ट्रक्चर जिसके बारे में मैंने पिछले अपने वीडियो में बात किया था वो बनाया है। आसियान के द्वारा ईस्ट एशिया फॉरम और रीजनल फॉरम जो है उसमें उन्होंने आतंकवाद के क्षेत्र में एक दूसरे से सहयोग की बात की है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स बनाया गया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स बनाया ही इसीलिए गया है ताकि आतंकवाद के वित्तीयन को रोका जा सके। साइबर आतंकवाद के लिए आप बोल सकते हैं कि गवर्नमेंट मतलब इंटरनेशनल लेवल पे जो सारे कंट्रीज़ हैं वो मिलकर के काम कर रहे हैं साइबर आतंकवाद से निपटने के लिए, ठीक है। इसके बाद में उन्होंने पूछा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की इसमें भूमिका क्या है। ये इसका थर्ड पोर्शन है। इसमें क्या है, यूएन ने अपनी स्ट्रेटजी अगेंस्ट टेररिज्म निकाली, उसके बाद में UN centre for counter terrorism निकाला, इन दो बनाया। इन दोनों को मिला करके हाल ही में वर्ष 2017 में United Nation Office of counter for counter terrorism उन लोगों ने स्टैब्लिश किया है। इसका काम क्या होगा कि ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी देश टेररिज्म से निपटने का प्रयास कर रहे हैं या उससे जूझ रहे हैं, उनके जो प्रयास हैं उनको साथ में मिल करके एक जगह लाने का प्रयास करेगा, उनमें सहयोग बढ़ाने की कोशिश करेगा, प्लस कोऑर्डिनेट करेगा कि अगर इस जगह पे इनको इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है तो वो यहाँ से ये दें, आतंकवादी संगठनों से संबंधित सूचनाएं साझा करेंगे। दूसरा इसके अंदर क्या है कि आतंकवादियों की सूची जारी करता है यूनाइटेड नेशन। आपको पता भी होगा कि बहुत सारे ऐसे आत-, पाकिस्तानी आतंकवादी हैं जिसकी सूची के लिए वीटो कर देता है चाइना भारत के जब भी उसके लिए प्रस्ताव रखता है। तो ऐसे बहुत सारे आतंकवादी समूहों की और आतंकवादियों की सूची यूनाइटेड नेशन जारी करता है ताकि उन लोगों को किसी भी तरीके का आर्थिक सहायता मिलना बिल्कुल बंद हो जाए या उनको आसानी से ट्रेस किया जा सके। साथ ही क्षेत्रीय विवादों के शांतिपूर्ण हल का प्रयास करता है कि मान लीजिए ईरान और इराक के अंदर या किसी भी राष्ट्र में सऊदी अरब और इराक के अंदर कोई विवाद हो गया या चीन फिलिस्तीन और इसमें इसराइल में कोई विवाद चल रहा है और इसकी वजह से क्षेत्र में आतंकवादी गतिविधियां बढ़ रही हैं, तो यूनाइटेड नेशन क्या करेगा कि ऐसी स्थिति में वो मध्यस्थ की भूमिका निभाने का प्रयास करता है ताकि हिंसात्मक गतिविधियों के बजाय शांति से इस समस्या का समाधान किया जा सके। इसके अलावा वो क्या करता है कि आ, कहीं भी अगर मान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवादी गतिविधियां देखी जाती हैं तो उसके अंदर वो आपसी सहयोग की कोशिश करता है। पीस फोर्स बनाई गई है जिसके अंदर आ, जो पीस मिशंस हैं वो यूनाइटेड नेशन भेजता है ऐसी जगहों पे। इसका जो सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है वो बिम्स्टेक से रिलेटेड है। तो बिम्स्टेक जो है वो क्या है, काठमांडू घोषणा पत्र के बारे में इन्होंने पूछा है। और थर्ड जो है उसमें भारत के हित, आशाएं और अपेक्षाएं पूछा है। तो जो इसका थर्ड पोर्शन है भारत के हित, आशाएं और अपेक्षाएं, ये आपको अलग-अलग नहीं करना है। तीनों का मतलब ऑलमोस्ट एक जैसा ही है कि भारत के इस क्षेत्र में क्या हित है, क्या उसकी आकांक्षाएं हैं और क्या उसकी अपेक्षाएं हैं इस क्षेत्र से।
इस क्वेश्चन में सबसे पहले आप बिम्स्टेक का बेसिक इन्फॉर्मेशन दीजिए कि 1997 में बैंकॉक घोषणा पत्र के आधार पर इसकी स्थापना हुई थी। भारत, नेपाल, भूटान कौन कौन इसके मेंबर हैं और क्या क्या इसके अंदर मतलब क्या ये कैरी करता है, जैसे 22 प्रतिशत आबादी है, 2.8 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था है। उसके बाद काठमांडू घोषणा पत्र टोटल फैक्चुअल है और आप अगर इसको देखेंगे तो इसमें क्लियर कट आपको समझ आएगा कि कोई बहुत ऐसा कुछ भी नहीं है जो उन्होंने स्पेसिफिक किया हो। सारा का सारा जो है एक जनरल आइडिया से भी आप लिख सकते हैं कि इस क्षेत्र में आतंकवाद की प्रॉब्लम है, यातायात विकसित नहीं है, आर्थिक अर्थ जो संबंध है वो बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है। तो आप एक कॉमन गेस से भी अगर आपको याद नहीं है तो इसका आंसर आसानी से लिख सकते हैं। तो मैंने ये कुछ पॉइंट्स दिए हैं कि क्या-क्या काठमांडू घोषणा पत्र जो था उसके अंदर शामिल किया गया है। अब इसमें भारत के हित, आकांक्षाएं और अपेक्षाएं भारत की क्या हैं। तो भारत के हित क्या हैं कि पहला तो कि भारत के अधिकांश पड़ोसी राष्ट्रों से उसके संबंध उतार चढ़ाव के साथ चलते रहते हैं, तो बिम्स्टेक के द्वारा भारत एक मधुर संबंध बनाने का प्रयास कर सकता है। दूसरा कि इसमें अधिकांश सार्क के मेंबर्स जो हैं वो शामिल हैं और सार्क को अगर हम लोग देखें तो वो एक तरीके से न्यूनतम एक्टिव ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसको काउंटर करने के लिए या पाकिस्तान को छोड़ करके बाकी क्षेत्रों के जो क्षेत्र के जो राष्ट्र हैं उनके साथ संबंध बनाने के लिए भारत बिम्स्टेक को यूज़ कर सकता है। भारत के लिए एक अच्छा बाजार इन क्षेत्रों में उपलब्ध है, क्योंकि भारत जितने भी देश अगर आप देखेंगे बिम्स्टेक में है उनमें भारत सबसे बड़ी विनिर्माण शक्ति है, मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन में भारत इन सब में सबसे आगे है, तो हम यहाँ का बाज़ार आसानी से कैप्चर कर सकते हैं। और क्योंकि बिम्स्टेक जो है भविष्य में फ्री ट्रेड करने का प्लान कर रहा है, तो हमारे जो उत्पाद हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा कर भी नहीं लगेगा, ड्यूटी भी नहीं लगेगी, तो हमारे लिए एक अच्छा बाज़ार हो सकता है। थाईलैंड और म्यांमार जो है वो इस संगठन के सदस्य हैं, तो भारत के लिए एक नॉर्थ ईस्ट का दरवाज़ा, सॉरी साउथ ईस्ट का दरवाज़ा हो सकता है। पूरब के लिए जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है उसमें ये महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। आतंकवाद जो है उससे निपटने के लिए ये दो इनके साथ में मिलके भारत काम कर सकता है। साथ ही मेक आउटसाइड इंडिया, जिसके बारे में मैंने पिछली वीडियो में बात किया था, नॉर्थ ईस्ट में संरचना विकास में जैसे कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट जो है उसके द्वारा जो नॉर्थ ईस्ट के किनारे वाले म्यांमार से जुड़े हुए क्षेत्र जो हैं वहाँ पर सुविधाएं प्रदान करने का प्रयास किया जा रहा है। तो ये सारी जो है, और भारत क्या एक्सपेक्ट करता है कि भारत के लिए एक अच्छा बाज़ार होगा, भारत की क्या आकांक्षाएं हैं कि भारत के लिए एक अच्छा बाज़ार होगा, बेहतर संबंध होंगे, मिलकर के आतंकवाद से निपटा जा सकेगा और सम्मिलित क्षेत्रीय विकास जो है उसको एक संयुक्त क्षेत्रीय विकास की तरफ भारत आगे बढ़ सकेगा और भारत लीड करेगा भविष्य में साउथ ईस्ट और बे ऑफ बंगाल के देशों को, जो आज भी कर ही रहा है भारत। चलिए, इसका जो लास्ट क्वेश्चन है वो टू प्लस टू वार्ता से संबंधित है। और टू प्लस टू वार्ता होता क्या है कि विदेश नीति में जब दो देशों के दो दो केंद्रीय मंत्री वार्ता में आमने सामने बैठकर बात करते हैं तो उसको टू प्लस टू वार्ता कहा जाता है। भारत ने हाल ही में यूएस के साथ में ये वार्ता की है, जिसमें सुषमा स्वराज और यूएस के जो विदेश मतलब विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री दोनों ने यूएस के रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री के साथ में बात की थी। तो अपने लेवल के जो मंत्री हैं उनके साथ में बात की जाती है टू प्लस टू के अंदर। और इसको उन्होंने स्पेशली जो है वो भारत और ईरान के संबंधों के साथ में पूछा है कि भारत और यूएस की जो टू प्लस टू वार्ता हुई थी उसका क्या महत्व है भारत और ईरान के संबंध में। तो आप पहले ये बताइए कि भारत और ईरान के संबंध क्यों इसमें महत्वपूर्ण है, जो मैंने इसके अंदर दिया हुआ है डिटेल में, और दूसरा कि भारत और ईरान के बारे में जो टू प्लस टू वार्ता हुई उसका फाइनल आउटकम क्या है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है और मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि इस टाइप के क्वेश्चंस की बजाय आप ऐसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट लीजिए जिसमें ज़्यादा अच्छा आंसर लिखने की और ज़्यादा टुकड़े में बटा हुआ हो और उसको एक एक को डिटेल करके आंसर लिखने की ज़्यादा गुंजाइश हो, क्योंकि अगर एक क्वेश्चन के चार हिस्से हैं तो वो चारों हिस्सों के मार्क्स अलग-अलग होते हैं। अगर आप चारों हिस्सों को लिखते हो तो आपको हर हिस्से के हिसाब से मार्क्स मिल जाता है, और अगर आप क्वेश्चन में दो ही हिस्से हैं तो दो हिस्से का मार्क्स मिलेगा। तो अगर आप एक भी हिस्से में कम लिखते हैं तो आपको उसके मार्क्स कंपेरेटिवली कम आ जाते हैं। तो जितना क्वेश्चन छोटे हिस्सों में बटा हुआ है उस कोशिश कीजिए उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट लीजिए, एक एक हिस्से का आंसर कीजिए। आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म हो रहा है। आपको कैसा लगा इसके बारे में आप कमेंट सेक्शन में दीजिए। मेरा अगला वीडियो हम 30 जनवरी के बाद अपलोड करेंगे और उसमें हम लोग पुराने पेपर्स को डिस्कस करने की बजाय एक एक करके जीएस पेपर के अलग-अलग सेक्शन को डील करेंगे और हर एक सेक्शन पे मैं तीन क्लासेस लूँगी जिसमें मैं आपको उनके क्या रणनीति आपको रखनी है एक सेक्शन में, साथ ही साथ में उससे रिलेटेड क्वेश्चंस जब आप सॉल्व करते हैं तो क्या-क्या क्वेश्चन उसमें आ सकते हैं और उनका आंसर कैसे फ्रेम करना है वो हम लिखेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कोई भी सलाह हो या कोई भी आपको सहायता चाहिए तो वो कमेंट सेक्शन में दीजिए। धन्यवाद।